जे मसीकी बहुत दिन अबाद आपके सामने आये हूं और सबको परमिश्य प्रभी शिवसी की नाम में आशिश मिले और आज हम थोड़ा सा खासकर हम देखेंगे वच्छन को ये महिलाओं के लिए हैं दुद्वार को खासकर हम महिलाओं पर उपर चर्चा किया करेंगे और व जानते हैं इसके बारे में वह हैं मार्था और मर्यम तो हम इस इन लोगों को हम देखेंगे इसके बारे में प्रभु हमें आज क्या सिखाना चाहता है लुकार रचिसर समाचार दस और 38-39-40 तीन आयते में पढ़ूंगी हम इस पर ध्यान करेंगे जब वह जा रहे थे तो यह वह है गाउं में गया मार्था नामक एक स्री ने उसे अपने घर उतारा मर्यम नामक उसकी एक बहन थी बापरभू के चर्नों में बैठ कर उसका वच्चन सुनती थी परंतु मार्था सेवा करते करते घबरा गई और उसके पास आकर कहने लगी है प्रभू क्या तुझे कुछ भी चिंता नहीं कि मेरी बहन ने मुझे सेवा करनी के लिए अके लिए ही छोड़ दिया है इसलिए उससे कहें कि मेरी सहायता करें और प्रभू कि प्रभू ने उससे उतर दिया मार्था है मार्था तुझे बहुत बातों के लिए चिंता करती है और खबराती है परंत एक महिला है, मार्था के बारे में देखते हैं और मर्यम के बारे में भी देखा कि मार्था ने लिखा है कि उसने उसको invite किया अपने घर उतारा, अर्था तो उसका मंत्रित किया कि प्रभीशिमसी आप जा रहे हैं और आप हमारे घर आईए थोड़ा बैठी है और बुलाने के बाद क्या करती है जल्दे जल्दे खिलाने पिलाने के सेवा में लग गई है और करते करते क्या हो रही है घबरा जाती है और मर्यम को हम देखते हैं वहाँ पर शान्थ है लेकिन वह आकर कि क्या करती है आकी प्रभी उश्यमसी जब बैटे हैं जब उसको चेर दी होगी मार्था ने कहा होगा यहां बैठो उश्यमसी आप आए हैं यहां बैट जाओ और वो किचन में चिल गए होगी और मरियम ने उसको चरनों में बैट कर कहने लगे कि प्रभू आपके वच्चन सुनना है मजे उसका चुनाफ फरक था अब यहां देखने वाली एक बात है हम भी मसी महिला है दोनों कारेक्टर में हमारे पास होते हैं कभी तो हम बहुत वेस्ट हो जाते हैं कभी कभी हम वच्चन को प्रधाननेता देते लेकिन हगर हम मसी महिला है तो हमारे जीवन से क्या परमेशर को वो योग ये महिमा मिल रही है इस संदर्ब में हम आज थोड़ी सी चाचा करेंगे अगर हम परमेशर के साथ चलना चाहते है परमेशर को परमेशर आपकी तारिफ करना चाहता है और परमेशर की आप महिमा करना चाहते है तो हमारे जीवन से क्या बाते मिलनी चाहिए जरूरी है कभी कभी होता है कि हमने क्या है बबतिस माबी ले लिया हमने वच्चन का ग्यान है हमारे पास हमारे पास अभी शेख हैं प्राटना उपवास करते हैं और हम जानते हैं कि परमिश्ड की उपस्तिती हमारे साथ है स्वेम येश्यमसी का नाम इम्यानेवल वो हमारे साथ है फिर भी हम क्या जाते हैं कभी परस्तिते में? घबरा जाते हैं येश्यमसी है आपके घर में, वो पस्तित है, कुछ लोगों का फोकस प्रॉपर येश्यमसी को दिख रहा है, लेकिन आप क्या करते हैं, डर जातें, गबरा जातें, और अपने परशितियों से गबरा जातें, तो हमें चाहिए कि ना केवल हम अपने जीवन में, अपने घर मे उसको इन्वाइट ही नहीं, उसके तरफ हमारा आकर्शन प्रॉपर होना चाहिए, हमें उसके जीवन से इंस्पायर होना चाहिए, हमें येश्यमसी की शिक्षाओं के तरफ ध्यान देना चाहिए, यह नहीं कि आगे येश्यमसी, अच्छा ठीक आब बैटों, मैं अपने का आता है, क्या मैं ऐसा कह सकते हैं, जरूरी है कि मेरे और आप में वो आकर्शन, प्रॉपर ये श्यमसी के लिए वो आकर्शन की शक्ति मेरे और आतमे होनी चाहिए, कि मैं अट्राक्ट कर सको, क्या आप आएगा ये हमारे पास, यह ऐसी बात, जब हमारे बीच में अंदर च अंसारिक चिंताय जब नहीं होगी, आपको किसी बात का डर नहीं होगा, कि अरवापरे कल क्या होगा, मैं कैसे काम करूँगी, मैं अकेले पड़ गई, ये सब आपके पस बहनी होगा, आपका जीवन जब है रही थोगा, चिंता रही थोगा, और आपके उपर कोई बात का बर्डन नहीं होगा, कि बस आपको ही करना है, कोई जम्मिदारियों से मुक्त हो करके, चिंता से मुक्त हो करके, और आप तमाम डर को दूर रख करके, जब आप देखते हैं न, तो आपको ये श्यू ज़रूर दिखेगा, आपके पास दिखेगा, आप उसकी महिमा करने पा दूसरी बात, कौन सी ऐसी महिमा होती है, जो परमेशर को महिमा दे सकती है, परमेशर के उपस्तिती में उसको प्राधान निता देख करके, उसको अपना फोकस बना के, वो परमेशर की महिमा कैसे बन सकती, कौन सी महिमा ऐसी होगी, वो ऐसी महिमा होगी, जो क्या है, उस ही हैं होगा एक ऐसा उद्धेश होगा कि मैं परमेशर को सुनोंगी योष्ये मार्था करके कामदाम बीच में से परिषान हो करों मार्यम की आता है मरीष्ये मसीश से क्या बोलती यह शिकायद करती है देखो यहां के लिए छोड़ दी मुझे और यहां पर क्या है मरियम क्या कर रही है वो सुन रही है ये शुमसी को लेकिन मार्था क्या कर रही है सुना रही है ये शुमसी देखो ऐसा नहीं हो रहा वैसा नहीं हो रहा लेकिन मार्था शाय तो ये शुमसी पर होगा तो हमारी शिकायते जरूर खतम होगी, हम उसकी शांती से, उसकी उपस्टी से, ऐसे भर जाएंगे, कि परमीशर को यह तरफ हमारा ध्यान होगा, हमारे जीवन में, अगर हम सच मुझ परमीशर की महिमा करने वाली महिला बनना चाहते हैं, तो हमारे अंदर क्या होगा, परमीशर की उप माय, आपकी शिकायत नहीं हैं आपके पास, आप परमीशर की उपस्टीत को पहचानती हैं, और उसके प्रकाशनों को ध्यान से सुनती है, सुनने वाली महना बनेंगी, सुनने वाली नहीं, शिकायत करने वाली नहीं, परमीशर के लिए आप कैसी महला बनेंगी, उसके आप तारीफ करकिने वाले, उसके धे अपना ध्यान फूकस इश्यमसी पर रखने वाली फूकस, चिंताओं से, डर से, बोजों से दूर हो कर कि हम क्या जाएंगी, यह परमेशर के तरफ फूकस होगा, जा जानेगा कि परमेशर की उपस्तिती में हम है, परमेशर के हम प्रेसेंस को जान रहे हैं, उसके प्रकाशनों में होकर, उसकी महिमा करने वाले हो सके, तीसरी बात, अगर हमके महिमा करने वाली महिला बननी है, आज ही बुद्वार हैं, और ऐसे ही बुद्वार, बुद्वार को हम महिलाओं के बारे में जानेगे, आज हम मार्था मारीम के कंपरेटर study कर रहे हैं कि हमारे जीवन को आज जाचना है तीसरी बात वच्चन अगर 40 में पढ़ती हूँ आपके लिए वहां लिखा है कि परंतु मार्था सेवा करते करते घबरा गई और उसके पास आकर कहने लगी हे प्रभू क्या तुझे कुछ भी चंता नहीं कि मेरी बेहन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेली ही छोड़ दिया है इसलिए उससे क्या है कि मेरी सहायता करे क्या कर रही है वह वहां पर कुड़ बढ़ाते वे गबराते वे आ गई है बिलकुल अकेली पढ़ गई हुमें और यह देखो, यह मदद नहीं कर रही है, यहां बैटे, आपको सुन रही है, और मुझे अकेला छोड़ दिया है, वह शिकायत कर रही है, अगर आप शिकायत करने वाली महिला होंगी, तब कब भी आपके मुझे योग्य प्रकार की सरहना परमिशर के लिए, योग्य स्तुति नहीं निकल पाएगी, आप परमिशर को प्रॉपर आकरशित नहीं कर पाएगी आपकी महिमा, परमिशर का ध्यान भी आप पर नहीं जाएगा, और ऐसा नहीं होगा, कि आपका धिय, आपका फोकस परमिशर से हड़ जाएगा, अगर आपके अंदर शिकायत ही, शिकायत ही, बस कुछ न कुछ उसके पास शिकायत होती, complaints से बरी भी महिला, no complaints से नहीं, compliments से बहरा होना चाहिए हमको, sarahana से बहरा होना चाहिए, वो मेरी बहन मैठी है, वा मैं हभी बाट थे हो, चलो चलो, हम दोनों पहले सुन लेते बात में देखेंगे हम क्या करना है बड़ हम अकेले पड़ जाते हैं अकेले सब कुछ करना चाहते हैं परमिशुर की उपस्तिति होते हुए भी उसकी प्रेजिंस को प्रधानिता नहीं देती हमारा फोकस हमारा अट्रैक्शन हमारा एंबिशन क्या होता है परमिशुर को अट मेरे घर बैठा ब्रभू आपने समय दिया मेरे लिए मेरा समय अच्छा हो जागा तो मेरे पास ऐसा होना चाहिए कि मैं प्रभी यह्रू मजी को अट्राक्ट करने वाली होनी चाहिए, मेरे अंदर वो ऐसे उद्देश हो कि मैं प्रभू को ही देखो, मेरे अंदर वो सराना होनी चाहिए कि मेरे अंदर से क्यों ये श्यमसी की तारिफ निकलनी चाहिए, बहुत बार हम क्या बोलते हैं, कि ये प्रभू, इन्हों लोगों ने मिझे छोड़ दिया, सब मे कुछ छोटा बड़ा पाप हमारे अंदर होता है, कुड़कुणाट का पाप भी होता है, वचन के ता कुड़कुणाने वाले मसी ना बनो, हमारे अंदर सिन्फुल नेचर नहीं होना चाहिए, हमारे अंदर चिंताओं का नेचर नहीं होना चाहिए, और दुष्टता हमारे अगर हमारे अंदर ये गुणों को हम ज़्यादा प्रधन्यता देते हैं तो सच मुछ अगर हमारा शिकायतों का जीवन दूर हो जाएगा अगर हमारा जीवन महिमावन तो हो जाएगा हर बात में हर लोगों में जो ये श्यू के पुस्थिती में चलता है हम उनकी बीट पीचे बुराई नहीं करेंगे हम ये श्यू की सराना करेंगे प्र१ु कितना अच्छा है तो धर्मी अधर्मी दोनों पर अपना सुरज उगात तो सब को ख्षमा करता है, प्रूद कितना अच्छा है, मुझे भी अच्छी महिला बना, मुझे भी ऐसी बना, कि मैं अपनी शिकायतों के सभाओं को छोड़कर, पापों के सभाओं को जूड़कर, परिशानियों को शिकायतों के सभाओं को छोड़कर, प्रभु राचा, हर दुष्टता को दूर करके प्रभू मैं हमेशा आपकी वरा कर्शित रहने वाली हो सके। आपको केवल मर्यम क्या देख रही है मार्था नहीं देखा एक वेक्ती है, एक मनुष्य है, एक मीत्र है मेरा परिवार का, हमारा एक regular visitor है, हम उसके लिए कुछ कर सकते हैं, लेकिन यहां मर्यम क्या देखती है, उसको देखती है कि परमेशर का वच्चन है, वच्चन देहदारी हुआ, इस Christmas मेहने में हम यही कहते हैं, आकाश में का जीवन जीना चाहते हैं, तो मेरे और आपके जीवन में यह बाते मार्था के ज़रा, हमारे जीवन में बाते बहुत ज़रूरी है, मर्यम की तरह, इन वच्चनों से हमें यह सीखना है, कि मेरा जीवन परमेशर को इन्वाइट नहीं, एट्रैक्ट करने वाला हो सके, आकर और मेरा एंबिशन क्या होगा, मेरा उदेश क्या होगा, कि मैं उसकी प्रेसेंस को पहचानने वाली हो सकी, उसके बारे में बताने वाली हो सको, उसके रेवलेशन को प्रकाशन को क्यों पांकर ये रखना नहीं, दुस्तरों को बताना है मुझे, उसी तरह, मैं उसके हमेश या तारीफ करूंगी, मैं कोई शिकायत नहीं करूंगी, आज हम मेरी बेहनों, जो जो इस वीडियों को पढ़ेंगी, देखेंगी, सुनेंगी, प्रभू आपको बड़ी आशिश देगा, प्रभू आपके सुवहों को बदलने जा रहा है, और आपको चाहता है कि ही मेरी चाहती है, और वच्छन से ही परमेशर की मही मा करना चाहती है, तो मेरी जीवन में, आपके जीवन में एक बात हो, कि मेरा अट्रक्शन येश्य मसी हो, मेरा अमबेशन येश्य मसी हो, और मेरा अडूरिशन येश्य मसी, मेरी सराना, आओ हम येश्य मसी को बड़े धन्यव सी होगा और उसी की में सराना करूंगा उसी की में स्थूति करूंगा और इसका धन्यवाद करूंगा कि साल के आखरी तक भी आपने परमिश्र ने मुझे संभाला आपको संभाला हम धन्यवाद करते हैं प्रभू की एक छोटी से प्रार्तना करेंगे अपनी जीवन को समर्द पित करेंगे प्रभू मुझे करेक्ट कर आकाश प्रतीक निर्मान करता प्रमेश आपके हुज़ूरिया आते हैं धन्यवाद करते हैं शुलाजा इस वच्छन कुछ प्रकाशन को जो आपने हमें समझाया मार्थ और मर्यम के जीवन की द्वारा प्रभूज हमारा जीवन कई पार कुड़कुडाट से भरा होता शिकायद और से भरा होता उन सब को दूर कर हमें आपकी महिमा करने वाली महिला बना देजे प्रभूज जिसके अंदर के वर उसका आकरशन यश्यूमसी होगा दुनिया नहीं होगी संसार से हटकर दुष्टता से हटकर पाप में सभाव से हटकर मैं आपको सरहना करने वाली बन सकूँ मेरा धेया वो हो जो यश्यूमसी हो उसकी उपस्थिती हो उसका प्रकाशन उसकी महिमा ही मेरे जिवन में धेया हो मैं आपको एक परमिश्र का वच्चन परमिश्र का गिफ्ट जो हमारे लिए आया उसका सुसमाचार में लोगों तक पहुंचाने वाले हो सकी धनिवाद के साथ कि प्रभू मुझे बदल मेरे जीवन में सुभाव में बदलाव लाईए प्रभू जीव ताकि मैं हमेशा आपके लिए एक आपकी सरहना करने वाली आपकी तारीफ करने वाली महिमा बन सको और मेरा जीवन भी महिमा मनता हो शांती पूर्न हो आपको प्रसन करने वाला हो क्योंकि आकाश में जैसी महिमा है इस पूत्वी पर भी आपके पूत्र की आपके वच्चन की मेहमा करने के लिए आप हमें चुन लिजिए प्रभी यश्यमसी के सामर्थि नाम से प्रापता मांगती हूँ आमें आमें प्रभु आप सब को बहुत आयद से आशिश दे आमें